ग्रहों की महादशा और उसके अच्युक उपाई हमारे इंस्टाग्राम पे 1000 से ज़्यादा वीडियोज है उसके अंदर आपको सारे ग्रहों के उपाई वास्तु दोस्त के उपाई और कुछ तोटके नजर दोस्त के तोटके सारे मिल जाएंगे तूर्य की महादशा के लिए महामृत्युन जाई के जाप रोजाना कीजिए अगर चंद्र की महादशा चल रही है तो शिव सहस्तर नाम का पाठ जो है वह आप रोजाना कीजिए बोमदशा जिसे मंगल की महादशा कहते है जिसके लिए सुन्दर कांड अथि उत्तम है कदा है शनी की महाधसा में महामृत्यूंजय मंत्र और शनी चालिसाक conventions देख्ये हश्तत्रेखा में बहुत शारे चिन्ह होते हैं का फी जोति हैं तो अगर आपकी हश्तत्रेखा मुझा इस प्राकार के चिन्ह है तो आप बहुत ही भागयशाली है, जैसे स्वस्तिक है, त्रिशूल है, डमरू है, लेकिन नॉर्मल लोगों की हथेली में भी ये तीन चीन्ह जो है, वो होते हैं, उनको थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन सफलता अवश्य मिलती है, पहला है V, दूसरा है M, और तीसरा है X, स्क्रीन के उपर आपको दिखेगा, इस प्रकार से अगर चिन्ह बनते हैं, तो आप काफी भागयशाली है, अगर सुक्षम तरीके से अस्तरेखा देखी जाती है, नॉर्मली अस्तरेखा में चक्र का निशान, स्वस्तिक का निशान, दजा का निशान, मन्दिर का और वी, एम और क्रॉस ये चीनह जो है नॉर्मली हस्वरिखा में देखे जाते हैं और जानकरी के लिए बने रहे हमारे साथ वीडियो को लाइक कीजिए मित्रों को शेर कीजिए तिन अक्टूबर से शनी महाराज गोचर करेंगे राहू के नक्षत्र में शत्र पिशा नक्षत्र में शनी महाराज 85 देज तक रहेंगे पांच रासी वालों के लिए यहाँ पे दिक्तक का समय हो सकता है आने वाली तिन अक्टूबर से 85 देज तक शनी महाराज वकरी अवस्ता में नक्षत्र परिवर्तन कर रहे है मकर रासी, तुला रासी, मीन रासी और मित्वन रासी यह चार रासी वालों के लिए दिक्तक का समय हो सकता है और रशन वगेरे आ सकता है वाट कचेरी के चक्कर लग सकते हैं एल्थ इस्यूस आ सकते हैं डिवोर्स वगेरे हो सकता है और एक्सिरेंट वगरा भी हो सकता है। उपाय के तौर पे आप नीती से चलिए, किसी का भी गुरा मत कीजिए, क्योंकि शनी महराज नियाई के देवता है, जितना साफ रहोगे उतना अच्छा समय रहेगा, हो सके उतना धर्म का पालन कीजिए। जन्म तारिक से जानें कि आपको क्या नहीं करना चाहिए। अगर आपकी जन्म तारिक एक दस, उन्नीस और अठाइस है, तो आपको अधिक रात को देर तक जागना नहीं चाहिए। दो, ग्यारा, बीस और उन्तीस तारिक को पैदा जो बच्चे हुए है उनको अधिक सोचना नहीं चाहिए। तीन, बारा, बीस और तीस इन तारिक को जो पैदा हुए है उन लोगों को आध्यात्मिक्ता से दूर नहीं भागना चाहिए। उनको धर्मका मार्ग अपना के रखना चाहिए 4, 13, 22 और 31 इन लोगों को उतार चड़ाव लाइफ में उनके बहुत आता है इनसे दूर नहीं भागना चाहिए 5, 14 और 23 इन तारिक को जो पैदा हुए है उन्हें अपने लक्ष से भटकना नहीं चाहिए 6, 15 और 24 इस तारिक को जो पैदा हुए है उनको पैसा ज्यादा खर्ज नहीं करना चाहिए 7, 16 और 25 इन तारिक को जो पैदा हुए है उनको ज़्यादा ट्रेस नहीं लेना चाहिए 8, 17 और 26 इन तारिक के जो बच्चे है उनको हालातों से दूर नहीं भागना चाहिए नो अठारा और सत्ताइस सारी को जो बच्चे पैदा हुए है उनको गुस्सा जाधा नहीं करना चाहिए यह सारी जो है वो आपकी कमजोरी है कमजोरी को अपना हत्यार बनाए ऐसा जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ वीडियो को लाइक कीजिए